हमारी Skillbee app को डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पर जाना होगा और वहाँ पर Skillbee app को सर्च करना होगा। फिर उसे इंस्टॉल कर दीजिए। इंस्टॉल होने के बाद वो कुछ इस तरह से दिखेगा। जब आप उसे खोलेंगे तो आपको सबसे पहले वहाँ पर अपना फ़ोन नंबर डालना होगा। फ़ोन नंबर डालने के बाद आपके पास चार अंकों वाला एक ओटीपी आएगा। ओटीपी भी भर दीजिए। ये ओटीपी से आपका फ़ोन नंबर हमारी Skillbee app के साथ लिंक हो जाएगा। उसके बाद आप अपनी प्रोफाइल वहाँ पर बनाना शुरू कर दीजिए। वो आपसे कुछ चीज़ें पूछेंगे, जैसे आपका नाम, आपका जेंडर, आपकी नेशनैलिटी। वहाँ पर सबसे पहले अपना नाम भर दीजिए, फिर अपना जेंडर लिखिए, फिर उसके बाद अपनी नेशनैलिटी को क्लिक करें, जैसे इंडियन, बांग्लादेशी, नेपाली या फिर पाकिस्तानी। उसके बाद नेक्स्ट बटन दबाकर आगे बढ़ें। फिर वहाँ पर आपको अपनी एक प्रोफाइल पिक्चर अपलोड करनी होगी। आप गैलरी से भी अपलोड कर सकते हैं और एक नई फ़ोटो उसी वक्त भी लेकर वहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको बताना होगा कि आप क्या काम करते हैं या फिर आप कौन सी जॉब ढूंढ रहे हैं। वो बताने के बाद वो आपसे पूछेगा कि उस जॉब में आपका एक्सपीरियंस है या नहीं। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप येस पर क्लिक करके वहाँ पर अपनी सैलरी बता दीजिएगा। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप नो पे क्लिक करके नेक्स्ट बटन को दबा सकते हैं। फिर वो आपसे पूछेगा कि आपकी करंट लोकेशन क्या है। गेट my location करके आप अपनी लोकेशन वहाँ पे बता सकते हैं और फिनिश का बटन दबा दीजिए। लीजिए, आपकी प्रोफाइल पूरी तरह से तैयार है। अब आप अपनी मनपसंदी जॉब्स भी ढूंढ सकते हैं यहाँ से। अब मैं आपको बताऊंगी कि आप सीवी कैसे अपलोड कर सकते हैं। प्रोफाइल पर जाकर वहाँ पर आपको ब्लू कलर का बटन दिखेगा अपलोड सीवी का। यहाँ से आप सीवी अपलोड कर सकते हैं अपना।